Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ेंगे class 9 का a house is not a home chapter. क्या आपका कभी किसी नए स्कूल के अंदर एडमिशन हुआ है? अगर आप किसी नए स्कूल के अंदर गए हो तो वहाँ पर आपके दोस्त जल्दी बने हैं या फिर कुछ समय लगा था दोस्त बनने में? और जब नए स्कूल में गए थे तो लगा कैसा था आपको? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये जो पूरी स्टोरी है जिसको हमारे ऑथर ने नरेट करा है, ये पूरी उनकी टीनेज लाइफ की स्टोरी है। मतलब कि जब वो बच्चे हुआ करते थे तब की ये पूरी कहानी है। वो एक नए स्कूल को ज्वाइन करते हैं जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उन्हें मुश्किल फेस करनी पड़ती है एडजस्ट होने में। मतलब कि उस नए स्कूल के माहौल में ढलने में उन्हें काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है। मुश्किल क्यों होती है? क्योंकि एक नई जगह थी और यहाँ पर उन्हें नए दोस्त भी बनाने पड़ रहे थे। उनके दोस्त इतना जल्दी नहीं बन रहे थे, इस वजह से वो हर समय लोनली और आइसोलेटेड फील किया करते थे। मतलब कि अकेला अकेला महसूस किया करते थे। उनको अपने पुराने दोस्तों की बहुत याद आती है, अपने पुराने टीचर्स की बहुत याद आती है और अपने पुराने स्कूल की बहुत याद आती है। उनको ऐसा लगता है कि अरे यार, ये किस आफत में पड़ गया मैं नए स्कूल में। पुराना स्कूल तो इतना अच्छा था, सब बच्चे मेरे दोस्त थे, सारे टीचर्स को मैं जानता था, स्कूल का एक एक चप्पा चप्पा मुझे पता था, लेकिन ये नया स्कूल ये तो बड़ा ही मुश्किल है। तो उनकी जो पुरानी ज़िंदगी थी, मतलब कि जो पुराना स्कूल था, वो वाली लाइफ थी पुराने स्कूल की, वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल थी उनके लिए। लेकिन अब ये जब नए स्कूल में उन्होंने एडमिशन लिया तब उन्हें काफ़ी मुश्किलें फेस करने को मिल रही हैं। ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के नोट्स, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूँ। एक संडे की आफ्टरनून को ऑथर मज़े से अपने घर पर बैठे हुए थे। बैठे बैठे वो अपना होमवर्क कर रहे थे। पास ही में आग जल रही थी फायर प्लेस के अंदर। तो ये ऐसी जगह पे ऑथर का घर था जहाँ पर ठंड पड़ती होगी, तो जिन घरों में ठंड पड़ती है वहाँ पर स्पेशली एक जगह बनाई जाती है आग जलाने के लिए, उसको बोलते हैं फायर प्लेस। तो वहाँ पर आग जल रही थी। ऑथर मज़े से अपना होमवर्क कर रहे थे। उनकी कैट भी उनके पास बैठी हुई थी। जो उनकी मदर थी उन्होंने आग को जला दिया था। सडनली ऑथर एक चीज़ नोटिस करते हैं कि ऊपर सीलिंग, मतलब कि जो घर की छत है, वहाँ पर धुआं धुआं भर रहा है।
अचानक से वो देखते हैं कि ये धुआं बढ़ता जा रहा है। वो घर के बाहर आ जाते हैं भागकर, लेकिन जो फायर है वो चारों तरफ घर के अंदर फैल गई थी। ये देखो, पूरे घर के अंदर आग लग चुकी थी। जो ऑथर की मदर हैं वो घर के अंदर वापस भाग कर जाती हैं और ऑथर जो हैं वो भागे भागे नेबर्स के पास जाते हैं और फायर डिपार्टमेंट को फ़ोन करवाते हैं कि अरे फायर डिपार्टमेंट को फ़ोन कर दो, हमारे घर के अंदर आग लग गई है अंकल आंटी। तो उनकी नेबर्स हेल्प करते हैं, फायर डिपार्टमेंट को कॉल कर देते हैं। अब जो ऑथर की मदर होती हैं वो घर के अंदर क्यों गई होती हैं? क्योंकि उन्हें कुछ ज़रूरी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स निकालने होते हैं। अगर वो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जल जाते तो उनको बहुत सारी मुसीबत फेस करने को मिलती। वो वापस से घर के अंदर जाती हैं। अब वो घर के अंदर क्यों जाती हैं? एक बार तो वो गई थी अपने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को लेने, दोबारा क्यों गई हैं वो? जिससे कि वो ऑथर के जो फादर हैं उनकी पिक्चर ले सके, मतलब कि एक ऑथर के फादर की फ़ोटो होगी उन, उसको निकाल सकें, कुछ लेटर्स जो होंगे ऑथर के फादर के उनको ला सकें। तो उन सारी चीज़ों को वो लेने के लिए जाती हैं। अब जो ऑथर होते हैं वो भी अपनी माँ के पीछे पीछे जाते हैं दूसरी बार कि मैं भी अपनी मम्मी की हेल्प कराऊंगा, लेकिन तभी फायरमैन उन्हें पकड़ लेता है, बोलता है बेटा अंदर मत जाओ नहीं तो जल जाओगे। जो ऑथर होता है वो बोलता है कि देखो देखो मेरी मम्मी भी तो अंदर गई है, मुझे भी जाने दो। लेकिन फायरमैन उन्हें मना कर देते हैं। जो फायरमैन होते हैं उनको एक ब्लैंकेट उड़ाते हैं ऑथर को और एक कार के अंदर बिठा देते हैं। कुछ ही समय बाद जो फायरमैन होते हैं वो ऑथर की मदर को भी घर के अंदर से ले आते हैं। जो ऑथर की मदर होती हैं उनके मुंह पर ऑक्सीजन मास्क लगा दिया जाता है। अब ये ऑक्सीजन मास्क क्या है? देखो, जब ऑथर की मदर घर के अंदर गई थी दोबारा उनके फादर की फ़ोटो लेने के लिए और लेटर लेने के लिए, उस समय उन्होंने बहुत सारी स्मोक को इनहेल कर लिया था, तो उनके फेफड़ों के अंदर स्मोक भर गई थी, तो स्मोक से उन्हें बचाने के लिए ऑक्सीजन दी जा रही थी। तो जो ऑक्सीजन का मास्क उनके मुंह पर लगा दिया जाता है, आपने देखा होगा बहुत बार ऐसे करके यूं एक मास्क लगा होता है ऑक्सीजन का, उसे लगा दिया जाता है क्योंकि उन्होंने बहुत सारी स्मोक को इनहेल कर लिया था। तो यहाँ पर फाइव आवर्स बाद ये देखा जाता है कि जो ऑथर के घर में आग लगी थी वो आग ख़त्म हो जाती है, लेकिन जो घर होता है वो कंप्लीटली जल चुका होता है, राख बन गई होती है घर की। जो ऑथर होते हैं अब वो कहाँ पर जाएं, उनकी मदर कहाँ पर जाएं, तो वो लोग कहाँ पर जाते हैं ये हम थोड़ी सी देर के अंदर जानने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अभी मैंने आपको बताया था कि ऑथर जब मज़े से अपना होमवर्क कर रहे थे तब उनके साथ कौन थी, उनकी बिल्ली। अब ये जो बिल्ली है, इस बिल्ली को आप सब जानते होंगे, कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके ज़रूर बताना कि इसका नाम क्या है इस बिल्ली का। तो उनकी जो बिल्ली होती है वो तो ऑथर ने निकाली ही नहीं थी घर से, वो बिल्ली शायद घर के अंदर ही जल के मर गई, बिल्ली फ्राई बन गया उसका। देखते हैं क्या होता है आगे स्टोरी के अंदर हमें पता चलेगा। तो ऑथर इस चीज़ को लेकर ज़रूर दुखी होने वाले हैं। तो यहाँ पर जो ऑथर हैं उनकी बिल्ली उन्हें नहीं मिल रही थी और ना ही आसपास दिख रही थी। ज़ोर ज़ोर से ऑथर रोने लगते हैं। उन्हें लगता है अरे मेरी बिल्ली, मेरी बिल्ली जल के बिल्ली फ्राई बन गई। जो फायरमैन होते हैं वो ऑथर को घर के अंदर बिल्कुल भी नहीं जाने देते, बोलते हैं बेटा घर के अंदर मत जाओ, जल जाओगे। जो ऑथर और उनकी मदर होती है वो ग्रैंड पेरेंट्स के घर पर चले जाते हैं ऑथर के रात गुजारने के लिए। तो यहाँ पर उनका घर कम्प्लीटली जल चुका था, रहने की जगह नहीं थी, तो वो ग्रैंड पेरेंट्स के घर पे जाते हैं रहने के लिए। कहाँ पर गए थे? ग्रैंड पेरेंट्स के घर पे। नेक्स्ट डे जो ऑथर होते हैं वो अपने स्कूल चले जाते हैं अपनी ओल्ड ड्रेस के अंदर। जब वो स्कूल पहुंचते हैं तब उनके पास कोई भी शूज़ नहीं होते, कोई भी बुक्स नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि सारी चीज़ उनकी घर के अंदर जल चुकी थी। उनका जो बैकपैक था वो भी जल गया था। तो यहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा दुखी होते हैं। उनका मन करता है हे भगवान काश मैं मर जाऊँ, एक तो मैं इस नए स्कूल में आ गया, यहाँ पर भी मेरा कोई दोस्त नहीं बन रहा, और ये जो स्कूल में मैं आया हूँ यहाँ पर मेरे पास तो बुक भी नहीं है और यहाँ मेरे पास शूज़ भी नहीं है और मेरा घर भी जल गया। तो ऑथर को बहुत ही बुरा लग रहा था। जब वो अपने स्कूल जा रहे थे तब रास्ते में ही उन्होंने अपने पुराने घर को देखा जो कि जल चुका था। कम्प्लीटली उनका घर अब जल चुका था, हर चीज़ डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। Only the photo albums documents were saved. उनके जो फोटो डॉक्यूमेंट्स, फोटो एल्बम्स थी जो उनकी मम्मी लेकर आई थी और जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थे वही बच पाए थे। उनका बार बार दिल दुखी होता रहता है क्योंकि जो उनकी बिल्ली होती है वो खो गई थी और जो उनकी मदर थी वो उनको वहाँ से दूर ले जाती हैं, उनके पुराने घर से दूर ले जाती हैं और बोलती हैं चलो बेटा स्कूल चलो। They would have find, they would have to find a place to live and buy clothes for school also. अब उन्हें एक नई जगह ढूंढनी पड़ेगी रहने के लिए और कपड़े भी खरीदने पड़ेंगे स्कूल के लिए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा समय तक भी ग्रैंड पेरेंट्स के घर पे नहीं रह सकते थे। देखते ही देखते जो घर के अंदर पूरा मलबा था, मतलब मलबा मतलब कि जो भी चीज़ें बच गई थी जलने के बाद उनको क्लीन करा जाता है, क्लियर करा जाता है। ऑथर बार बार अपनी बिल्ली के बारे में सोचते रहते हैं। वो सोचते रहते हैं कि मेरी बिल्ली के साथ क्या हुआ होगा, शायद मेरी बिल्ली घर से बाहर निकल गई होगी और शायद जो मेरी बिल्ली है शायद वो बच गई हो, लेकिन ऐसा नहीं होता। अभी तक ऑथर को ये नहीं पता कि उनकी बिल्ली के साथ क्या हुआ। जब ऑथर की इस दुखद भरी घटना के बारे में स्कूल में सब बच्चों को पता चलता है, टीचर्स को पता चलता है, तो सारे बच्चे इकट्ठे हो जाते हैं जिम्नेशियम के अंदर। जिम्नेशियम क्या होती है? एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर बच्चे एक्सरसाइज करने जाते हैं स्कूल के अंदर, तो वहाँ पर सारे बच्चे इकट्ठे हो जाते हैं। अब यहाँ पर क्यों सारे बच्चे इकट्ठे हुए थे? क्योंकि वो ऑथर को सरप्राइज़ करना चाहते थे बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ों के साथ। सब बच्चे मिलकर उन्हें नोटबुक्स देते हैं, क्लोथ्स देते हैं, जीन्स देते हैं, टॉप्स देते हैं, स्वेटर्स देते हैं, शर्ट्स देते हैं, मतलब बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें देते हैं। और अब उनके बहुत सारे दोस्त भी बन जाते हैं। ऑथर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होते हैं।
उनको काफ़ी अच्छा लगता है कि सब लोग उनकी मदद करने के लिए आए। They were those who had not visited him earlier. तो यहाँ पर ऑथर को ये लगता है कि ये वही लोग हैं जिन जिन लोगों से मेरी पहले बातचीत नहीं होती थी, जो लोग मेरे से मिलते जुलते नहीं थे, आज ये लोग मेरी इतनी मदद कर रहे हैं और आज यही लोग मेरे दोस्त बन गए हैं। तो आपको याद होगा स्टार्टिंग में ऑथर को कैसा लगता था नए स्कूल में आके, लेकिन अब यही बच्चे इसकी ऑथर की हेल्प कर रहे हैं। एक महीने के बाद जो ऑथर अपने घर पर वापस जाते हैं तो उनका घर बन रहा होता है, दोबारा से नया घर बन रहा होता है, और जो उनके दो स्कूल के दोस्त होते हैं वो भी उनके साथ जाते हैं। तो यहाँ पर ऑथर को एक चीज़ रियलाइज़ होती है कि जो फायर है मेरे घर के अंदर जो आग लगी थी उसी की वजह से मेरे इतने सारे दोस्त बन गए, इतनी सारी मेरी सब बच्चों ने हेल्प करी स्कूल के अंदर, टीचर्स ने सपोर्ट करा, तो सब उनको थोड़ा अच्छा सा फील होता है। लेकिन उनको अभी भी एक चीज़ का दुख था कि जो उनकी बिल्ली है वो शायद फायर के अंदर मर गई है। तो यहाँ पर उनकी जो लाइफ है काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल होती जा रही थी। लेकिन जब वो अपने पुराने घर के पास में पहुँचते हैं ना, वो देखते हैं कि एक वुमेन उनकी तरफ चल के आ रही है और उस वुमेन के पास एक कैट है। अब ये जो कैट थी ये बिल्कुल ऑथर की बिल्ली से मिलती जुलती थी। जो ऑथर थे उस कैट की तरफ गौर से देखते हैं और ऑथर भागते हैं उस कैट की तरफ, और जो कैट होती है उससे उसे अपने गले से लगा लेते हैं, ठीक है। तो ऑथर को ये पता चलता है कि जो कैट थी उनकी वो भाग गई थी, जब आग लगी थी ना घर के अंदर तब वो भाग गई थी, और ये जो वुमेन जिसके पास इनकी कैट थी उसने उस कैट को ढूंढ लिया था, मतलब उसे मिल गई थी ये कैट, तो उसने काफ़ी संभाल के इस कैट को रखा था, इसका ध्यान रखा था। उसने ऑथर को भी कई बार फ़ोन मिलाने की कोशिश करी, लेकिन फ़ोन नहीं मिला था ऑथर का। क्यों नहीं मिला था? देखो ऑथर का फ़ोन इसलिए नहीं मिल रहा था क्योंकि उनका घर तो जल गया था। अच्छा, ये फ़ोन नंबर कहाँ लिखा था जिसको वो मिला रही थी? जो उनकी बिल्ली थी ना उसके कॉलर पे जो पट्टा होता है ना, हम लोग डॉग्स या कैट्स के गले में डालते हैं, उस पर ऑथर ने अपना नंबर लिखा हुआ था, लेकिन वो नंबर लग ही नहीं रहा था क्योंकि उनका घर ऑब्वियसली जल गया था। जो ऑथर थे वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं अपनी बिल्ली को देखकर, और जो भी उनका दुख होता है कि भाई मेरा इतना सारा लॉस हो गया, हमारा घर जल गया, ये सारी प्रॉब्लम थी और मेरी बिल्ली मर गई, अब उनका ये भी लॉस ख़त्म हो जाता है और वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और उनको एक सेंस ऑफ ग्रेटिट्यूड फील होता है कि मतलब कि जो भी जो भी ये आग लगी इसकी वजह से मेरी मतलब मेरे दोस्त भी बन गए नए स्कूल के अंदर, मेरी जो बिल्ली जिसके बारे में मैं सोच रहा था उसकी डेथ हो गई है वो भी वापस मिल गई, सारी चीज़ें अच्छी अच्छी हो गई। तो यहीं पर जो हमारा चैप्टर है वो फिनिश होता है। लेकिन मैं आप सबसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ इस चैप्टर के ख़त्म होने से पहले, आपको कमेंट सेक्शन के अंदर आंसर करना है कि जो ऑथर हैं और जो उनकी मदर हैं वो कहाँ पर जाते हैं जब उनके घर के अंदर आग लग जाती है, रहने के लिए कहाँ पर जाते हैं वो लोग। कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। इस चैप्टर के अगर नोट्स चाहिए, सैम्पल पेपर चाहिए, शाउट आउट चाहिए, तो आपको क्या करना है, सब्सक्राइब के साथ में एक ज्वाइन का बटन है उस पर क्लिक करके मेंबर बनना है। सैम्पल पेपर, शाउट आउट या नोट्स किस काम किया है? देखो सैम्पल पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी हमने ये चैप्टर पढ़ा है इससे बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस आते हैं पेपर के अंदर वो आपको सैंपल पेपर के अंदर मिल जाएंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है कि अब जब से आप नाइन्थ क्लास में आए हो, बुक के पीछे से तो डायरेक्टली टीचर्स क्वेश्चन आंसर नहीं देते हैं, बीच बीच में से देते हैं, तो वही बीच बीच के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स हैं वो सैंपल पेपर में मिल जाएंगे। साथ ही में आपको नोट्स तो मिल ही जाएंगे, तो आपको पूरा चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस ये चैप्टर पढ़ लो, रिवाइज हो जाएगा पूरा। बाकी अभी आप लोग फटाफट इस चैप्टर की रीडिंग भी ज़रूर कर लेना बुक से। See you in the next video.